नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे stock market के टॉप टेन शेयर जो अभी देख सकते हैं stock market में भारी गिरावट देखने मिल रहा है। ऐसे में आपके लिए बेहतरीन शेयर लेके आए हैं जिसका बहुत सारे पैरामीटर्स के आधार पर हमने फिल्टर किया है कि ये stock market के दस फेवरेट शेयर हैं, मतलब इस गिरावट के मार्केट में जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले हम आपको बता दें कि हमारे चैनल पर stock market से बहुत सारे वीडियोज हैं जिसे देख करके आप stock market सीख सकते हैं। तो इस चैनल पर जाइए, इन सारे वीडियोज को देखिए, stock market सीखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल के बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बता दें हमने जो पैरामीटर्स यूज किया है उसमें है five years historic revenue growth. पाँच साल में जो सबसे टॉप टेन शेयर जो कि हिस्टोरिक रेवेन्यू दिया है, मतलब ग्रोथ जिसमें देखने मिला है। उसके बाद जिसका फाइव इयर्स में जो earning before interest and tax है उसमें जो ग्रोथ देखने मिला है, उसके बाद जो डिविडेंड में भी ग्रोथ देखने मिला है, उसके बाद earning per share E P S में भी ग्रोथ देखने मिला है। तो इन चारों पैरामीटर्स को मैंने लगाया है। साथ ही साथ ये सारे के सारे जो लार्ज कैप Stocks है, तो मतलब हमने लार्ज कैप सेलेक्ट किया है क्योंकि अभी आप समझ सकते हैं कि जो गिरावट वाला मार्केट है स्मॉल कैप और जो मिड कैप Stocks है उसमें अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपका जो है बहुत ही उतार चढ़ाव होगा उसके प्राइस में, जिससे आपका जो है परेशानी या आपका बी पी ऊपर नीचे होता रहेगा। तो ऐसे में आप जो blue chip कंपनी है उसी में इन्वेस्ट करें। ये चार पैरामीटर्स के आधार पर हमने ये दस स्टॉक सेलेक्ट किया है जिसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखा गया है और सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी देखा गया है इस गिरावट के मार्केट में। तो चलिए हम शुरू करते हैं और इन चार जो पैरामीटर्स है इसके आधार पर। तो सबसे पहला जो शेयर है वो है रिलायंस इंडस्ट्री। दोस्तों अभी गिरावट के मार्केट में देख सकते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्री बहुत ही स्टेबल Stocks है और इसका सेक्टर देखते हैं ऑयल गैस रिफाइनरी मार्केटिंग, साथ साथ आप जो आप इसमें रिटेल भी शामिल कर लीजिए और डिजिटल सर्विसेज, क्योंकि अभी डिजिटल सर्विस जो है जियो वही रिलायंस को स्टेबिलिटी दे रहा है। और इसमें बहुत सारे डील्स, चार बड़े बड़े डील देखने मिले हैं, जिसे आप stock market के जो वीडियोज हैं हमारे उसमें जाकर के आप देख सकते हैं चार डील कौन कौन से हैं। तो रिलायंस इंडस्ट्री सबसे पहला हमारा शेयर है जिसमें अभी सबसे गिरावट वाले मार्केट में स्टेबिलिटी देखने मिल रहा है, क्योंकि चार बड़े बड़े डील जो है इन्वेस्टमेंट जो है हमारा जियो में वो इसे बहुत ही स्टेबल कर दिया है। और यहाँ पर अभी देख सकते हैं इसका जो करंट मार्केट प्राइस है वह है चौदह सौ चालीस रुपया, चौदह सौ चालीस रुपया और बारह सौ मतलब one thousand two hundred fifty seven rupees इसका राइट इश्यू का प्राइस है। तो आप इसमें करेक्शन आता है तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। और पी रेशियो यहाँ पर देखते हैं twenty two point nine one, तो इस गिरावट वाले मार्केट में इसका पी रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन अच्छे Stocks में आपको पी रेशियो ज़्यादा ही देखने मिलेंगे। और आप देखते हैं फाइव इयर्स का जो हिस्टोरिक रेवेन्यू ग्रोथ है टेन पॉइंट टू फाइव, इतना गिरावट के बावजूद मतलब इसमें बहुत ही कम गिरावट रिलायंस इंडस्ट्रीज में आया है।
बीच में आया था, लेकिन ये अपने प्राइस को रिकवर कर लिया है। तो ten point two five percent के जो है एनुअल रेवेन्यू ग्रोथ दिया है। वहीं देखते हैं फाइव इयर्स का जो हमारा ईबीटा है वो हमारा सेवनटीन पॉइंट वन जीरो का है। तो समझ सकते हैं बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। पहले नंबर पे हमारा जो आ गया रिलायंस, वहीं इसका थ्री इयर्स का डिविडेंड ग्रोथ भी देख सकते हैं फाइव पॉइंट सेवन थ्री का है और जो ई पी एस का ग्रोथ है नाइन पॉइंट सिक्स फाइव का है। तो देख सकते हैं कि बस सारे पैरामीटर्स लगाने के बाद जो हमारा रिलायंस इंडस्ट्रीज है वो पहला स्टॉक हुआ आपके लिए। आ, दूसरा स्टॉक है हमारा वो है टी सी एस। तो टी सी एस देखते हैं I T service और कंसल्टेंसी। वहीं पर जो टी सी एस है इसका जो अभी करंट मार्केट प्राइस है वो है one thousand nine hundred forty five और ये मिनिमम ये सिक्सटीन हंड्रेड मतलब वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास आ चुका था, जहां पर आप इसमें बाइंग कर सकते थे। लेकिन अभी मार्केट में बहुत ही ज़्यादा मतलब ये ऊपर मूवमेंट देखने मिला है इसमें, मतलब ये अपने प्राइस को बहुत ही ज़्यादा रिकवर कर चुका है और फिर गिरावट आता है मार्केट में तो ज़रूर इसमें करेक्शन आपको देखने मिलेगा, तो आप इसमें फिर से इन्वेस्ट कर सकते हैं। वहीं देखते हैं पी रेशियो इसका है twenty two point five seven और historic five years revenue growth है हमारा टेन पॉइंट सिक्स फोर और उसके बाद ई बीटा जो है इलेवन पॉइंट फोर फोर और फाइव इयर्स डिविडेंड ग्रोथ जो है देखते हैं इलेवन पॉइंट नाइन एट और फाइव इयर्स का जो ई पी एस ग्रोथ है इलेवन पॉइंट टू वन का। तो इन सारे पैरामीटर्स पर देख सकते हैं कि जो हमारा तीसरा शेयर है वो है H U L, F M C G sector का बेहतरीन share, F M C G sector का जो लीडिंग शेयर है उसमें से है हमारा H U L Hindustan Unilever. और इसका जो अभी क्लोजिंग प्राइस देख सकते हैं वो है टू थाउजेंड फाइव। ये टू थाउजेंड के लेवल को बहुत ही कम ब्रेक कर रहा है। टू थाउजेंड के लेवल को एक बार ब्रेक किया था लेकिन फिर से बहुत तेज़ी से अपने प्राइस को रिकवर कर लिया। तो जैसे ये टू थाउजेंड के प्राइस को ब्रेक करता है तो निश्चित है कि ये इसमें बहुत ही ज़्यादा करेक्शन देखने आपको मिल सकता है। तो वैसे में आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो अभी मार्केट में लगातार करेक्शन आ रहा है तो वैसे में आप इसमें इन्वेस्टमेंट की तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद है हमारा housing development financial corporation H D F C. दोस्तों एच डी एफ सी अभी देखते हैं बहुत ही आपको बहुत ही करेक्टेड प्राइस पे आपको मिल रहा है। देखते हैं one thousand five hundred twelve rupees पर बहुत ही करेक्टेड प्राइस पर आपको मिल रहा है। और इसका पी रेशियो जो है वो फिफ्टीन पॉइंट नाइन सेवन का है और five years historic revenue growth देख सकते हैं एटीन पॉइंट सिक्स टू का है। और जो ई बीटा है देखते हैं इलेवन पॉइंट सेवन एट का। और वहीं आप सारे पैरामीटर्स जो हमने चार पैरामीटर्स लगाए हैं, चारों पैरामीटर्स के आधार पर आप इसे देख सकते हैं देख सकते हैं। उसके बाद डिफरेंट ग्रोथ है सेवन पॉइंट थ्री जीरो का। उसके बाद जो five years historical E P S का ग्रोथ है वो थर्टीन पॉइंट थ्री फोर का। उसके बाद पांचवा Stocks है हमारा देख सकते हैं इन्फोसिस। इन्फोसिस में भी बीच में आपको बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने मिला था, मतलब बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस आपको मिल रहा था। ये फाइव हंड्रेड फिफ्टी तक, यहाँ तक कि फाइव हंड्रेड तक ही आ चुका था। तो वैसे में आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते थे। ये भी I T services मतलब I T और कंसल्टिंग में है। और इसका अभी देखते हैं जो अभी जो करंट प्राइस है वो है six hundred sixty three rupees ninety पैसा।
और पी रेशियो देखते हैं सेवनटीन का है, वही टी सी एस का twenty two point five seven है। तो इन्फोसिस सस्ते पी रेशियो पर उपलब्ध है। उसके बाद आप यहाँ पर हिस्टोरिक रेवेन्यू ग्रोथ देख सकते हैं इन्फोसिस का इलेवन पॉइंट टू थ्री, और वहीं ई बीटा जो है हमारा एट पॉइंट वन सेवन है। और वहीं पर डिविडेंड ग्रोथ देख सकते हैं टेन पॉइंट सेवन सेवन का। और उसके बाद जो हमारा है ई पी एस का ग्रोथ वो सेवन पॉइंट सिक्स जीरो का है। उसके बाद छठे नंबर पे हमारा आता है I T C. यहाँ पर देख सकते हैं एफ एम सी जी टोबैको में है, लेकिन अब ये एफ जो हमारा है एफ एम सी जी और टोबैको दोनों में आ चुका है, पहले सिर्फ टोबैको था। तो समझ सकते हैं इसके प्रोडक्ट आपको जो कोई भी सिचुएशन हो उसमें सेल होता हुआ मिलेगा, क्योंकि एफ एम सी जी सेक्टर में भी है और टोबैको सेक्टर में भी। और अभी जो इसका जो करंट प्राइस है देखते हैं one hundred sixty four rupees और इसका पी रेशियो है सिक्सटीन पॉइंट जीरो नाइन का। और जो आप देख सकते हैं फाइव ईयर्स का रेवेन्यू ग्रोथ है सेवन पॉइंट वन फोर का, और जो ई बीटा है देख सकते हैं सेवन पॉइंट जीरो फाइव का। और वहीं पर आप देख सकते हैं इसका जो फाइव इयर्स का डिविडेंड ग्रोथ है वह है नाइन पॉइंट नाइन टू का, और जो हमारा ई पी एस का ग्रोथ है वह है सिक्स पॉइंट सेवन टू का। उसके बाद हमारा जो सातवां है सातवां है नेस्ले इंडिया लिमिटेड, जो कि एफ एम सी जी कंपनी है, और H U L, Nestle India ये सब F M C जी सेक्टर के लीडिंग Stocks है। तो इसमें आप देख सकते हैं इसका जो करंट मार्केट प्राइस है नेस्ले इंडिया का वह है sixteen thousand two hundred forty rupees, और इसका जो पी रेशियो है अभी देखते हैं seventy nine point five five का, और इसका जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो है हमारा फोर पॉइंट सिक्स फाइव का, और जो इसका ईबीटा है वो सेवन पॉइंट फोर एट का, और उसके बाद जो इसका हमारा डिविडेंड ग्रोथ है वो है फोर्टी सेवन का, और उसका जो फाइव इयर्स का ई पी एस ग्रोथ है वो है टेन पॉइंट सिक्स नाइन का। उसके बाद आठवां स्टॉक है मारुति मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड। अभी इसका क्लोजिंग प्राइस देख सकते हैं वो है four thousand seven hundred twenty rupees का, और इसका जो पी रेशियो है देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव का, और यहाँ पर इसका रेवेन्यू ग्रोथ देख सकते हैं वो है हमारा एट पॉइंट टू नाइन का, और इसका जो देख सकते हैं यहाँ पर ईबीटा है वो मात्र जीरो पॉइंट नाइन नाइन है, क्योंकि जो पिछले कई साल है उसमें जो हमारा है ऑटो सेक्टर बहुत ही अंडर परफॉर्म रहा है। उसके बाद इसका देखते हैं डिविडेंड ग्रोथ माइनस में जा चुका है minus seven point one seven का, और इसका जो देख सकते हैं यहाँ पर ई पी एस का ग्रोथ है वो एट पॉइंट थ्री टू का है। उसके बाद जो हमारा नाइन्थ नंबर पे Stocks है वो है एशियन पेंट। दोस्तों बेहतरीन स्टॉक में से एक है एशियन पेंट, और इसका अभी करंट प्राइस देख सकते हैं one thousand five hundred one thousand five hundred one rupees one thousand five hundred one rupees, और इसका पी रेशियो सिक्सटी सिक्स का। ये Stocks कभी टू थाउजेंड रुपीज़ का हुआ करता था, अभी आपको बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में मतलब वन थाउजेंड एट हंड्रेड उससे एबव का Stocks था, अभी आपको ये डिस्काउंटेड प्राइस मिल रहा है। इसमें और ज़्यादा गिरावट की संभावना व्यक्त की गई है। बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस है जिसने टारगेट दिया है वन थाउजेंड वन हंड्रेड का, तो आप वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक इसे आते हुए देख सकते हैं। उसके बाद पी रेशियो सिक्सटी सिक्स का, उसके बाद रेवेन्यू ग्रोथ देखते हैं एट पॉइंट सिक्स फाइव का, उसके बाद जो ईबीटा है थर्टीन पॉइंट थ्री एट का, ईबीटा हमारा है थर्टीन पॉइंट थ्री एट का। उसके बाद हमारा जो है आप देखते हैं डिविडेंड ग्रोथ है इलेवन पॉइंट एट सेवन का। उसके बाद जो ई पी एस का ग्रोथ है वो है ट्वेल्व पॉइंट वन फाइव का। उसके बाद जो दस दसवां हमारा स्टॉक है वो है बजाज फाइनेंस। दोस्तों बजाज फाइनेंस में अभी जो है सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का करेक्शन आ चुका है। बजाज फाइनेंस में अभी आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का करेक्शन आ चुका है। बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंस सेक्टर में बहुत ही गिरावट देखने मिल रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है अपने स्टॉक को जो फाइनेंस सेक्टर है और जो बैंकिंग सेक्टर उसमें सेल कर रहे हैं। तो ऐसे में बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने मिल रहा है इस आ, मतलब सेक्टर के स्टॉक में। और अभी आप देख सकते हैं यह है one thousand nine hundred thirty eight rupees. देखते हैं बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है आपको। फाइव थाउजेंड रुपीज़ का ये स्टॉक हुआ करता था, अभी आप देख सकते हैं टू थाउजेंड से भी नीचे आ चुका है। और पी रेशियो देखते हैं मात्र ट्वेंटी एट का है। और यहाँ पर रेवेन्यू ग्रोथ देखते हैं thirty five point six zero का, और ईबीटा देखते हैं forty eight point five eight का। और यहाँ पर देखते हैं जो डिविडेंड ग्रोथ है वो thirty three point thirty three point eight nine का, बहुत ही ज़्यादा डिविडेंड में भी ग्रोथ देखने मिला था। उसके बाद आप देखते हैं ई पी एस का ग्रोथ जो है वो है thirty six point seven seven का। तो ये दस Stocks है जो कि चारों पैरामीटर्स पे बहुत ही बेहतरीन Stocks है। आप बजाज फाइनेंस हो, इसमें भी आप SIP मोड में इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। एशियन पेंट में भी SIP मोड में इन्वेस्ट की शुरुआत कर सकते हैं। और ये जो हमारा ऊपर के टॉप तीन Stocks है, इसे तो आप कभी भी इन्वेस्ट करने के लिए इस गिरावट वाले मार्केट में नहीं भूलिएगा। ये Reliance Industries, T C S, H U L, ये मार्केट के बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक में से है। दसों के दसों स्टॉक ज़बरदस्त है, लेकिन ऊपर वाले तीन आपके फेवरेट लिस्ट में होना चाहिए। और आप अपना रिसर्च भी करेंगे, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी सलाह लेंगे, तब जाकर के आप इन्वेस्ट करेंगे। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को तब लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और गिरावट वाले मार्केट में जो इन्वेस्ट करने का फ़ायदा है वो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत ही बेहतरीन मिलेगा। तो एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनिए और मार्केट में अभी गिरावट वाले मार्केट में SIP मोड में स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिए। तो उम्मीद करते हैं वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।